हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस मकान के बारे में। जैसा कि आप इस मकान को देख रहे हैं, आज हम आपको इसके कॉस्ट के बारे में बताने वाले हैं। और मजबूती के हिसाब से बात किया जाए तो इस मकान को बहुत ही अच्छी तरीके से बनाया गया है और इसमें कुछ ऐसे भी काम किए गए हैं जो मजबूती देने के चक्कर में जिसमें ज़्यादा ही पैसे इन्वेस्ट किए गए हैं। तो अगर इसके एरिया की बात करते हैं तो इसका जो एरिया है वो है बीस बाई पंद्रह का, यानी कि ये बनता है 300 स्क्वायर फीट का। और अगर आप और अगर आप इतने छोटे पैमाने पर इस कंस्ट्रक्शन को देखते हैं तो आपको ये समझ में आएगा कि इसमें जो कंस्ट्रक्शन किया गया है वो काफ़ी हैवी किया गया है। तो यहाँ पे हम इसी बारे में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप छोटी जगह में कंस्ट्रक्शन करते हैं तो आप अपने खर्चे को किस तरह से कम कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको इसी बात की जानकारी देंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और साथ में इस वीडियो को लाइक भी कर दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम सबसे पहले बात करेंगे इसके प्लिंथ लेवल के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस मकान का जो प्लिंथ लेवल है वो बहुत ही अच्छा दिया गया है। और अगर इसमें हम बीम की बात करते हैं तो यानी कि इसमें जो प्लिंथ बीम प्रोवाइड किया गया है उसकी जो मोटाई है वो रखी गई है एक फीट। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप कॉस्ट को बचाने के हिसाब से सोचा जाए, देखा जाए तो इसमें जो इसका प्लिंथ लेवल है यानी कि जो प्लिंथ बीम दिया गया है उसमें पैसे लगे हैं एक्स्ट्रा। अगर आप एक फीट का प्लिंथ बीम देते हैं तो इसमें यहाँ पे क्या आपको छः सरिया यानी कि छः स्टील बार का उपयोग करना पड़ता है और इसमें जो रिंग लगते हैं वो होते हैं सात बाई दस के। तो अगर आप खर्चे के हिसाब से देखा जाए तो ये जो मकान है अगर इसके प्लिंथ लेवल में सात सात का रिंग प्रोवाइड किया जाता, अगर बीम को जो है नौ इंच की साइज़ का रखा जाता तो भी इनका काम चल सकता था, क्योंकि प्लिंथ लेवल का एक ही काम होता है, प्लिंथ बीम का एक ही काम होता है कि जो नीचे से सीलन आपके मकान में ऊपर की तरफ चढ़ती है उसे रोकने का। तो यहाँ पे अगर नौ इंच का प्लिंथ बीम दिया जाता तो ये मकान में कुछ खर्चे को कम किया जा सकता था। अब दूसरा हम इसमें बात करने वाले हैं इसके कॉलम के बारे में। तो जैसा कि आप इस मकान के एरिया को देख रहे हैं कि इस मकान का जो एरिया है वो है बीस बाई पंद्रह का। तो यहाँ पे देखिए जो कॉलम दिए गए हैं वो दिए गए हैं नौ इंच बाई एक फीट के। तो यहाँ भी सेम वही है, अगर आप कॉलम के हिसाब से देखते हैं तो अगर इसमें नौ इंच के कॉलम भी दिए जाते तो इसमें काफ़ी पैसा बच सकता था। देखिए अगर आप नौ इंच के कॉलम देते हैं तो इसमें होता क्या है कि एक कॉलम को नीचे प्लिंथ लेवल से यानी कि पुटिंग से लेकर के आपकी फर्स्ट मंजिल की जो छत होती है वहाँ तक देने में एक कॉलम का खर्चा होता है आपको दस से बारह हज़ार रुपये।
लेकिन अगर आप वहीं एक फीट का कॉलम देते हैं तो यही आपका खर्चा बढ़ के अट्ठारह से बीस हज़ार रुपये तक आपको पड़ता है, जिसमें लेबर कॉस्ट, मटेरियल कॉस्ट सब इंक्लूड होता है। तो यहाँ पे अगर इन्हें खर्चा बचाने के हिसाब से अगर ये सोचते तो यहाँ पे जो कॉलम है उसे नौ इंच का देकर भी इतने छोटे कंस्ट्रक्शन को पूरा किया जा सकता था। अब देखिए इसके आगे हम चलते हैं तो अब हम बात करेंगे लिंटल बीम की। तो देखिए जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि इस मकान के कंस्ट्रक्शन में क्या किया गया है, जो लिंटल बीम है उसे नहीं दिया गया है। और लिंटल बीम को छोड़कर जैसा कि आप इसके छत को देखते हैं तो यहाँ पे जो स्लैब बीम है उसे दिया गया है ताकि इस मकान का जो एरिया है उसे छत की ओर से आगे की तरफ बढ़ाया जा सके, जो कि बहुत ही अच्छा काम है। अगर आप कभी भी मकान बनवाते हैं और अपने एलिवेशन एरिया को आगे तक लेकर जाना चाहते हैं तो आपको स्लैब बीम देना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे क्या किया गया है कि यहाँ पे लिंटल बीम के जगह यूज़ किया गया है डीपीसी का। और अगर हम बात करते हैं इसमें छज्जे की, तो जो गेट है और जो खिड़की है यानी कि जो विंडो है उसके ऊपर में छज्जे दिए गए हैं। और इसमें जो छज्जा है वो पूरे एंड टू एंड तक नहीं दिया गया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप बाहर की तरफ शुरू से लेके आखिरी तक पूरे में छज्जा प्रोवाइड करते हैं तो उसका कोई काम नहीं होता है, वो केवल धूल ही खाता है। तो यहाँ पे एक चीज़ तो अच्छी की गई है कि खाली गेट के ऊपर और जो विंडो है इसके ऊपर में छज्जा दिया गया है ताकि पानी से बचत हो सके, जो कि बहुत ही अच्छा काम है। अब हम बात करते हैं इसके स्लैब के बारे में। तो देखिए यहाँ पे जो स्लैब में काम किया गया है वो बहुत ही अच्छा काम किया गया है। स्लैब में जो एलिवेशन एरिया को आगे बढ़ाया गया है उसमें दिया गया है स्लैब बीम, जो कि सब तरफ निकले हुए हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि जो एलिवेशन बीम है यानी कि जो स्लैब बीम है उसे आगे तक लेकर आया गया है। तो इससे होता क्या है कि जब कभी भी ये छत के ऊपर कंस्ट्रक्शन करते हैं और अपने एलिवेशन एरिया में कंस्ट्रक्शन कराना चाहते हैं तो इन्हें लोड के कारण छत के बैठने का कोई भी डर नहीं होगा। जबकि अगर आप अपनी छत को ढलवाते हैं और उसमें एलिवेशन बीम यानी कि स्लैब बीम प्रोवाइड नहीं करवाते हैं अपने एलिवेशन एरिया में, तो अगर आप जब कभी भी जगह जगह की समस्या के कारण अगर उसमें कंस्ट्रक्शन करवाते हैं तो उसके बैठने का डर होता है, जो कि यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। देखिए अगर इस मकान को मजबूती के हिसाब से देखा जाए तो ये मकान बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया है। इसमें हर एक बात का ध्यान रखा गया है। और अगर अब इसके कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो वो प्रॉपर तरीके से किसी अच्छे कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा बनाया गया है। बस अगर इसमें हम थोड़े से कॉस्ट की बात करते हैं, अगर खर्चे की बात करते हैं तो उसमें मजबूती के कारण खर्चे को ध्यान में नहीं रखा गया। अगर इसमें कुछ ऐसी बातें हैं जिन पे ध्यान दिया जाता तो इसके खर्चे को कम किया जा सकता था। अगर मजबूती के लिहाज से देखा जाए तो यह मकान काफ़ी अच्छा बनाया गया है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।